वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का studyforcivilservices में। ये है हमारी ज्योग्राफी की क्लास जिसमें आज हम चर्चा करने जा रहे हैं ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम में वाटर ट्रांसपोर्टेशन की, यानी जल परिवहन की। इससे पहले की क्लास में साथियों हमने रेल परिवहन की चर्चा करी थी। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर देख लीजिए, ये सारे वीडियो आपको देखने को मिल जाएँगे। चलिए <clears throat> आज का हमारा विषय है साथियों जल परिवहन। भारत में जलमार्ग यात्री तथा मालवहन दोनों के लिए परिवहन की एक महत्वपूर्ण विधा है। यह परिवहन का सबसे सस्ता साधन है तथा भारी एवं स्थूल सामग्री के परिवहन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है। यह ईंधन दक्ष तथा पारिस्थितिकी अनुकूल परिवहन प्रणाली है। यह परिवहन दो प्रकार का होता है, अंतःस्थलीय जलमार्ग और महासागरीय जलमार्ग। भारत में समुद्र क्षेत्र में बंदरगाह, पोत परिवहन, समुद्री जहाज निर्माण और समुद्री जहाज मरम्मत तथा अंतर्देशीय जल प्रणालियाँ शामिल हैं। भारत एक लंबे समुद्र तट वाला देश है। इसके पूर्वी तथा पश्चिमी समुद्र तटों पर तेरह बड़े तथा 200 छोटे बंदरगाह हैं। ये फैक्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, भारत में कितने बड़े बंदरगाह हैं ये बात सीधे सीधे पेपर में पूछ लेता है, ठीक है। भारत की मुख्य भूमि एवं द्वीपों के सहारे लगभग 7,517 किलोमीटर लंबा तट है, यानी भारत की तटरेखा है ये। इस पर तेरह बड़े बंदरगाह हैं जो इस प्रकार हैं, इनके नाम देख लो एक बार। कोलकाता, पारादीप, विशाखापत्तनम। विशाखापत्तनम भारत का सबसे गहरा तथा स्थलबद्ध बंदरगाह है। चेन्नई, तूतीकोरिन, कोचीन, न्यू मैंगलोर, मरमुगाओ, मुंबई, जवाहरलाल नेहरू, एन्नौर, कांडला और भारत का पहला इकोनॉमिक जोन जो है वो कांडला में स्थापित किया गया था <clears throat> और एनआईएम तमिलनाडु, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ये हैं भारत के तेरह बड़े बंदरगाह। अब चूँकि हम वाटर ट्रांसपोर्टेशन की बात कर रहे हैं तो भारत में जल राजमार्ग भी बनाए गए हैं, राष्ट्रीय राजमार्ग, राष्ट्रीय जल राजमार्ग बनाए गए हैं। जैसे जो रोड पर हम देखते हैं उन्हें कहा जाता है एनएच, यानी नेशनल हाईवे। स्टेट में भी होते हैं, इन्हें एसएच बोलते हैं। ये ज़मीन पर है, अगर पानी पर होगा तो इसे हम बोलेंगे एनडब्ल्यू, नेशनल वाटरवेज, ठीक है। चलो तो भारत के जो प्रमुख जल राष्ट्रीय राजमार्ग हैं उनकी बात करेंगे। पहला है राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर एक, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पेपर में कई बार आ चुका है। ये जाता है साथियों प्रयागराज से हल्दिया तक, <clears throat> 1620 किलोमीटर लंबा है और भारत का सबसे लंबा वाटरवेज है ये, ध्यान रखना। यह भारत के सर्वाधिक महत्वपूर्ण जलमार्गों में से एक है जो यंत्रीकृत नौकाओं द्वारा पटना तक, <clears throat> साधारण नौकाओं द्वारा हरिद्वार तक नौकायन योग्य है।
यह विकासात्मक उद्देश्यों के लिए तीन भागों में विभाजित किया गया है। हल्दिया फरक्का 560 किलोमीटर, फरक्का पटना 460 किलोमीटर और पटना प्रयागराज 600 किलोमीटर। दूसरा है साथियों इसमें राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर दो, ये है साधिया धुबरी विस्तार आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर में। लिखा हुआ है ब्रह्मपुत्र नदी स्टीमर द्वारा डिब्रूगढ़ तेरह सौ चौरासी किलोमीटर तक नौकायन योग्य है, जिसका भारत व बांग्लादेश साझेदारी में प्रयोग करते हैं। राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर तीन की यदि बात की जाए तो यह है कोट्टापुरम कोलम विस्तार एक सौ अड़सठ किलोमीटर में। इसके अंतर्गत नहर एक सौ अड़सठ किलोमीटर के साथ चंपाकार चौदह किलोमीटर तथा उद्योग मंडल तेईस किलोमीटर की नहरें आती हैं। फिर है राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर चार, यह है काकीनाडा तथा पुदुचेरी नहर स्ट्रेच के साथ गोदावरी तथा कृष्णा नदी का विशेष विस्तार एक हज़ार अठहत्तर किलोमीटर में। राष्ट्रीय राजमार्ग, राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर पाँच यदि देखें तो यह है मातई नदी, महानदी का डेल्टा चैनल, ब्राह्मणी तथा पूर्वी तटीय नहर के साथ ब्राह्मणी नदी का विशेष विस्तार पाँच सौ अठासी किलोमीटर में है। ठीक है, भारत में तेरह बड़े बंदरगाह तथा दो सौ छोटे मध्यम बंदरगाह हैं। ठीक है, छोटे बंदरगाह राज्यवार गुजरात में बयालीस हैं, महाराष्ट्र में अड़तालीस हैं, ये छोटे बंदरगाहों की बात हो रही है। गोवा में पाँच हैं, कर्नाटक में दस, केरल में सत्रह, तमिलनाडु में पंद्रह, आंध्र प्रदेश में बारह, <clears throat> Odisha में तेरह, पश्चिम बंगाल में एक, दमन दीव में दो, लक्षद्वीप में दस, पांडिचेरी में दो तथा अंडमान निकोबार में तेईस स्थित हैं। ध्यान रखना ये छोटे बंदरगाह हैं, तो टोटल करीब करीब दो सौ के आसपास हैं। कोलकाता बंदरगाह जो है साथियों भारत का एकमात्र नदी बंदरगाह है जो कि किस पर बना हुआ है, जो कि गंगा, मतलब गंगा ही इसे बोलेंगे, ठीक है, बेसिकली उसको नाम देते हैं हम लोग हुगली, लेकिन वो रिवर गंगा ही है। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ओडिशा में बंगाल की खाड़ी के पूर्व तट पर महानदी के संगम के पास वर्ष उन्नीस सौ बासठ में पारादीप बंदरगाह का शिलान्यास किया। यहाँ से मुख्यतः जापान को लौह अयस्क का निर्यात किया जाता है। <clears throat> Bharat में मई 1974 को न्यू मैंगलोर बंदरगाह को नौवें बंदरगाह के रूप में घोषित किया गया और औपचारिक रूप से 1975 में इसका उद्घाटन किया गया। <clears throat> Mangalore बंदरगाह कर्नाटक में स्थित है साथियों, ध्यान रखेंगे। जवाहरलाल नेहरू या न्हावा शेवा पत्तन 1980 के मध्य निर्मित तथा उन्नीस सौ नवासी से प्रयोग में आने वाले बंदरगाह नेहरू बंदरगाह के विश्व स्तरीय अंतर्राष्ट्रीय कंटेनर के रख रखाव वाले बंदरगाह के रूप में पहचान बनाई। इस बंदरगाह का निर्माण मुंबई बंदरगाह के दबाव को कम करने के लिए किया गया था। मुंबई बंदरगाह पूर्ण रूप से एकीकृत बहुप्रयोजन बंदरगाह है, जहां कंटेनर शुष्क, तरल तथा अन्य मात्रा में थोक कार्गो की आवाजाही होती है। मुंबई पश्चिमी तट पर स्थित एक प्राकृतिक पोताश्रय और देश का सबसे बड़ा पत्तन है, यानी बंदरगाह है। आगे देखो जरा। कांडला मतलब सॉरी, मुंबई बंदरगाह पर तीन नौका तट हैं, जिनके नाम है प्रिंस, विक्टोरिया और इंदिरा घाट। कांडला बंदरगाह कच्छ की खाड़ी के शीर्ष पर <clears throat> Gujarat से लगभग 48 किलोमीटर पर स्थित है। मारमुगाओ बंदरगाह जुआरी नदी पर है, गोवा में। यह एक निर्यात प्रधान बंदरगाह है, जहाँ से देश से निर्यात किए जाने वाले कुल लौह अयस्क का 40 प्रतिशत भाग निर्यात किया जाता है। गला थोड़ा खराब है मेरा, तो थोड़ा मैनेज करिएगा। <clears throat> विशाखापट्टनम बंदरगाह आंध्र प्रदेश में स्थित भारत का सबसे गहरा पत्तन है। ध्यान रखना, भारत का सबसे गहरा, ये एक प्राकृतिक बंदरगाह भी है। मछलीपट्टनम बंदरगाह आंध्र प्रदेश में है। चेन्नई तमिलनाडु में अवस्थित भारत का दूसरा सबसे बड़ा बंदरगाह है, पहला मुंबई है तथा एक कृत्रिम बंदरगाह है, मैन मेड है। एन्नौर देश का पहला निगमित बंदरगाह है, एक निगम बंदरगाह है। <clears throat> भारत के पूर्वी तट पर स्थित तूतीकोरिन बंदरगाह तमिलनाडु राज्य में है। अलेप्पी बंदरगाह केरल राज्य में है, ध्यान रखिएगा। भारत में पाँच तरल प्राकृतिक गैस टर्मिनल हैं, दाहेज गुजरात में, हजीरा गुजरात में, कोच्चि केरल में, दाभोल महाराष्ट्र, पारादीप ओडिशा। पोत प्रांगण वह स्थल है, यानी शिपयार्ड वह स्थल है जहाँ जहाज़ों का निर्माण तथा मरम्मत कार्य होता है। इस दृष्टि से कोचीन शिपयार्ड भारत का सबसे बड़ा पोत प्रांगण है, यानी शिपयार्ड है। वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में से भारत सरकार ने इसे पूर्ण स्वामित्व कंपनी के रूप में स्थापित किया। भारत का सबसे बड़ा जहाज तोड़ने का यार्ड अलंग में स्थित है, ध्यान रखना, अलंग गुजरात में है। <clears throat> Mundra पत्तन गुजरात राज्य में है। भारत में दमन, जंजीरा तथा रत्नागिरी की अवस्थिति पश्चिमी तट पर है। कराईकल भारत के पूर्वी तट पर अवस्थित है। ज्वार भाटा महासागरों की महत्वपूर्ण घटना है जिसका मानव तथा पर्यावरण के घटकों पर प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से प्रभाव पड़ता है। मत्स्य उद्योग जहाज़ों को अभीष्ट स्थान तक पहुंचाने, विद्युत उत्पादन आदि में ज्वारी तरंगों का उपयोग किया जा रहा है। कांडला तथा डायमंड हार्बर ज्वारी बंदरगाह हैं। आगे देखो साथियों, खुला बंदरगाह उसे कहते हैं जहां जलीय पोत तट से दूर खुले सागर में ही लंगर डालते हैं। भारत में इस प्रकार का पत्तन चेन्नई है, जहां तट से दूर समांतर जहाजों, समांतर जहाजी घाटों का निर्माण किया गया है। बाह्य पत्तन वह पत्तन होता है जो गहरे जलीय भाग में स्थित तथा मुख्य पत्तन का सहायक पत्तन होता है। कोलकाता से लगभग 90 किलोमीटर की दूरी पर स्थित हल्दिया बंदरगाह एक बाह्य पत्तन का विशेष उदाहरण है। <clears throat> भारतीय नौवहन निगम एससीआई की स्थापना वर्ष 1961 में की गई। सेतु समुद्रम परियोजना भारत तथा श्रीलंका के मध्य पाक जलडमरू मध्य एवं मन्नार की खाड़ी को जोड़ने का एक प्रस्ताव है। भारत में कुल पाँच राष्ट्रीय जलमार्ग अस्तित्व थी। राष्ट्रीय जलमार्ग अधिनियम 2016 द्वारा 106 नए राष्ट्रीय जलमार्ग प्रस्तावित हैं। अब कुल राष्ट्रीय राजमार्गों की संख्या 111 हो गई है, जिनकी कुल लंबाई 20,275 किलोमीटर होगी।
ठीक है, ध्यान रखना। गंगा नदी के प्रयागराज से हल्दिया तक के भाग को राष्ट्रीय राजमार्ग नंबर एक घोषित किया गया है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासी में हुई। इस पॉइंट को हम पढ़ चुके हैं। यह देश का सबसे लंबा आंतरिक जलमार्ग है, ये भी हमने देखा। राष्ट्रीय अंतर्देशीय नौवहन संस्थान पटना में अवस्थित है, इसकी स्थापना फरवरी 2004 में की गई। <clears throat> और आज के लिए अंतिम बिंदु, भारत के प्रमुख शिपयार्ड में Garden Reach Kolkata, Hindustan Shipyard Limited Visakhapatnam, Andhra Pradesh, यह आंध्र प्रदेश में है, और मझगांव डॉक्स मुंबई महाराष्ट्र तथा कोचीन शिपयार्ड कोचीन केरल में अवस्थित है। तो ये हुआ साथियों आज का वीडियो। आज के वीडियो में इतना ही। इसकी आगे की चर्चा हम लोग करेंगे कल अगले वीडियो में, जिसमें हम देखेंगे वायु परिवहन को। उम्मीद करता हूँ वीडियो में आपको नई जानकारी मिली होगी। तो ऐसा है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।